दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ जरूरी जानकारिया देने वाला हूँ जैसे की ORP3, National Incubent Pay, Commutation Period में बजलाओ और Defense Salary Package Account तो दोस्तों अगर आप भी एक पेंशनर है या आपके परिवार में कोई पेंशनर है तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिए उसे के साथ दोस्तों आप से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने हमरे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो अभी सस्क्राइब कर लीजिए ताकि पूरो सेनिकों से जुड़ी ऐसे ही नहीं जानकारी आपको रेगुलर बेसिस पे आगे मिलते रहें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले हम 10 रूपी 3 की बात करते हैं हाली में एक अकबार ने 10 रूपी 3 के बारे में जानकारी परकाशित की है हो रही है लेकिन अब तक कोई भी टेबल ऑफिशली जारी नहीं की गई है हाला कि हमें उम्मीद है कि जल्दी हमें इसकी सही जानकारी मिल जाएगी और पेंशनर्स को उनका हग भी मिल जाएगा उसके बाद हम बात करते हैं नोशनल इंक्रिमेंट पे के बारे में दोस्तो हमारे डिपार्टमेंट ने सभी पेंशनर्स के लिए नोशनल इंक्रिमेंट देने का आदेश जारी किया है लेकिन दोस्तों यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि अभी तक इस आदिश को लागू क्यों नहीं कर रहे हैं तो दोस्तों इसका कारण यह है कि भारत सरकार या D.O.P.T. की तरफ से अब तक कोई भी सपस्ट आदिश नहीं आया है जब तक सरकार का order नहीं आएगा तब तक Department किसी भी पेंशनर को National increment Pay नहीं डे सकता पर इसके अलवा अगर आपने कोर्ट में Case किया है और कोर्ट ने आपके पक्ष में फैसला दिया है तो आपको 100% National increment Pay मिलेगा उसके बाद दोस्तो हम बात करते हैं कम्मिटिशन के बारे में तो दोस्तो कम्मिटिशन पिरेड को 15 साल से घटा कर 11 या फिर 12 साल करने का मामला अभी तक DOPPW में पेंडिंग है और अगर आप चाहते हो कि आपकी pension recovery जल्दी बंद हो जाए तो आप court में case भी कर सकते हो court में सुनवाई के दौरान आपको इसका लाब मिल सकता है नहीं तो जब तक DOPPW का final order नहीं आ जाता तब तक आप भारत सरकार के आधिश का इंतजार कर सकते हो उसके बाद दोस्तों बात करते हैं defense salary package अकाउंट के बारे में तो दोस्तों कई बैंकों द्वारा ये सुविधा दी जारी है जिससे अगर किसी पूरु सेनिक की मृत्य हो जाती है तो उसकी पत्नी को साहेता राशी मिलती है जैसे कि SBI, Axis Bank, Bank of Baroda, Canada Bank और PNB ये सबी बैंक defense salary package अकाउंट की सुविधा देती है अगर आपका खाता इन में से किसी पे बैंक में है तो आप ही सुविधा का लाब ले सकते हो ये सुविधा दुर्गट ना में मुर्ति होने पर आपकी पत्ने को 50 लाग से 75 लाग तक का insurance लाब देती है तो दोस्तों ये थी आज की कुछ जरूरी जानकारिया तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अपने फौजी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमाले चैनल को भी जरूर सस्क्राब कीजिए फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन